हे फ्रेंड्स, पगलेट एक नई dark comedy movie है जिसे नेटफ्लिक्स पे रिलीज किया गया है और इस मूवी से Sanya malhotra ने सबको हैरान कर दिया है। कैसे, इसके लिए वीडियो एंड तक जरूर देखें। तो टाइम वेस्ट किए बिना बात कर लेते हैं मूवी की अच्छी बुरी चीजों की। स्टार्ट करते हैं स्टोरी से, जिसमें संध्या अपनी शादी के कुछ ही महीनों बाद विधवा हो जाती है, पर उसे अपने पति की मौत का कोई अफसोस नहीं होता, जो देखकर सब चौंक जाते हैं। धीरे धीरे संध्या को अपने पति की पास्ट लाइफ के बारे में भी पता चलने लगता है। अब वो सच क्या है और संध्या आखिर इतना अजीब बिहेव क्यों करती है, ये दो चीजें मूवी से आपको एंड तक जोड़े रखेगी। स्टोरी की बात करें तो इसे बहुत ही ब्रिलियंट तरीके से लिखा और दिखाया गया है। जिस तरह से एक मातम के मौके पे भी छोटे-छोटे फन एलिमेंट्स डाले गए हैं और मस्ती मजाक में सोसाइटी और रिलेटिव्स की सोच दिखाई गई है, वो तारीफ के काबिल है। एक्टर्स की बात करें तो Ludo movie के बाद सान्या ने एक बार फिर से खुद को साबित किया है। सान्या का कैरेक्टर मूवी में जान डाल देता है। क्रिटिक्स से लेकर ऑडियंस तक उनसे काफी इम्प्रेस हैं। बाकी सभी कैरेक्टर्स भी कमाल के हैं। हर एक कैरेक्टर अपना एक अलग ही रोल निभाता है। म्यूजिक की बात करें तो Arijit Singh के म्यूजिक पे डाउट करना पाप है। फिल्म के गाने आपको एक अलग ही कहानी बताते हैं जो आपको बहुत पसंद आएगी। अब बात कर लेते हैं मूवी की नेगेटिव पॉइंट्स की, जिसमें सबसे पहले है हर एक कैरेक्टर का सेल्फिश बिहेवियर, जो आपको शायद थोड़ा इरिटेट कर दे, स्पेशली संध्या की माँ का। फिल्म बीच में थोड़ी खींची हुई लग सकती है। मूवी में एंड तक संध्या के पति का फेस नहीं दिखाते। I wish कि संध्या और उसके पति के कुछ मोमेंट्स दिखाए गए होते जिससे ऑडियंस संध्या की सिचुएशन से रिलेट कर पाती। बट ओवरऑल ये एक वर्थ वॉचिंग मूवी है जो हम सभी को चौंका देगी। तो मेरा फाइनल वर्डिक्ट इस मूवी के लिए है 7.5 out of 10।
Hey guys, thank you so much for watching. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट करना ना भूलिएगा और साथ ही साथ आगे के सभी वीडियो की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।